हे गाइज कैसे हैं आप लोग वेल आज के इस वीडियो में हम अन्बॉक्सिंग और फिर्स्ट इंप्रेशन करने के लिए जा रहे हैं बोट एयर डॉप्स 175 ट्रू वाइलस एर पॉर्ट का इसे मैंने एमिजॉन से पर्चेस किया है 1699 के प्राइस्पन पे एन गाइज ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ अन्बॉक्सिंग और फिर्स्ट इंप्रेशन वाला होने वाला है प्लीज मुझे एक दो दिन का टाइम दे दिजे ताकि इस यह बटकी मैं अच्छी तरीके से टेस्टिंग कर सकूँ ताकि मुझे पता चल सके कि इसके क्या आजी नहीं है एक दो दिन का टाइम लगेगा तब तक के लिए अन्बॉक्सिंग देखते रहिए सू गाइस तो यह रहा हमारे सामने में बोट एयर्डॉप्स 175 ट्रू वाइलस एयरपॉर्ट का बॉक्स बॉक्स पर आपको काफी बड़ी फोटोग्राफ्स इस एयरपॉर् दोनों मिला के आपको और क्विक चार्जिंग को भी यह सपोर्ट करता है बैकसाइड की बात करें दोस्तों तो बैकसाइड में थोड़ी बहुत फीचर्स और मेंशन करें गया है जैसे कि आपको 10 mm के ड्राइबक इस्तेमाल किया गया है इंस्टा वेक और टेक्नलोजी इस् किया गया तो चलिए फटा फटा बॉक्स को जो है अम ओपन कर लेते हैं तो यह हमारा सील है तो इसे हम करते हैं कट तो यह नाइप हमारा ऑगत कट अधिक फोट्र को इसके अंदर में रखने लिए तो यह काफी मतलब एक difference यहाँ पर मुझे देखने को मिल गया है बोट की तरब से यह एक difference यहाँ पर मिलता है तो चलिए ठीक ठाक build quality है प्लास्टिक की है अब ठीक ठाक यहाँ पर आपको case मिलता है तो यह बहुत extra paperwork यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं और मेरे हिसाब से यह पूरी तरीके से paper का wastage है दोस्तों किसी को अगर जरौत होगा तो user guide warranty card website से digitally download करके इस्तमाल कर सकता है इन सब चीज को देना बेकार है paper का wasting है दोस्तों इसे करते हम side में दोस्तों एक आपको USB type A to type C charging cable यहाँ पर देखने को मिल जाता है जिसकी build quality यहाँ पर मुझे ठीक ठाक लग रही है दोस्तों यहाँ पर इसी भी करते हम side में तो यहाँ पर आपको दो extra pair of silicon के ear tips भी आपको provide कराए गये हैं एक bigger size का है एक आपका small size का medium size का side अंधर होगा तो आते हैं main device पे तो यह इसका charging case यहाँ पर charging case जो है वो tower type का आपको design देखने को मिल जाता है सामने के side से आपको यहाँ पर board की यहाँ पर branding करेगी है उसी के नीचे में आपको एक single led charging case का यहाँ पर देखने को मिल जाता है नीचे एक side से आपको एक USB type C charging port देखने को मिलेगा इस charging case को charge करने के लिए back side कुछ भी नहीं दिया गया है दोस्तो तो यहाँ पर कुछ ऐसा ही charging case आता है इसको open करेंगे तो आपको आपका TWS जो है वो सामने देखने को मिल जाता है दोस्तो इससे जो है एक दो चीज में चेक कर लेता हूँ कि भाई कैसा है तो यहाँ पर सबसे पहले हम देखते हैं कि इसका जो लीड है जो हिंच है यह जो cap है यह moment कर रहा है कि नहीं कर रहा है तो हलका सा काफी मामूली सा यहाँ पर moment इसके जो है ना कैप में मुझे देखने को मिल रहा है दोस्तो वह हुआ पर देखते हैं कि इयर बर्स चार्जन में कंदर में moment करता है कि नहीं करता थोड़ा worldview करके ओके गाईश तो यहाँ पर चार्जिंग केज में यह बर्ड जो है वो मुमेंट करता है अब आज मतलब जो है सुनने को आ रही है मुझे बड देखते हैं कि चार्जिंग केज और यह बर्ड का जो मैगनेट है वो कितना यहाँ पर आपको पावरफुल देखने को मिल जाता है तो यह हलके से मारने से नहीं निकल रहा है दोस्तो लाइट थोड़ा सा और हाट करते हैं तो यहाँ पर जो चार्जिंग केज के अंदर जो मैगनेट इस्तमाल किया गया है यहाँ पर जो है यहाँ पर जो है यहाँ पर जो है यहाँ पर मुझे दिखने में फरसा हलका ऐसा लग रहा है कि बल किया रहा है फरसा मोटा सा यहाँ पर जो ना स्टीम जो है वो फुरसा मोटा सा मुझे देखने को मिल रहा है यहां पर आपको काफी अच्छी मिलती है स्टडी सा मुझे लग रहा है दोस्तों चार्जिंग केस की जो प्लास्टिक की क्वाल्टी है वह आपको काफी स्टडी सा मुझे देखने को मिल रहा है और यह बर्स की जो बिल्ड क्वाल्टी वो भी मुझे यहां पर काफी स्टडी मुझे देखने को लग रहा है दोस्तों मतलब build quality wise कोई ज़्यादा complaint मैं आपको बोलूगा कि नहीं है build quality wise और lightweight सा भी लग रहा है बहुत ज़्यादा lightweight तो नहीं है पर हाँ lightweight है यहाँ पर तो गाइज यह यह पॉर्स है इसकी build quality मुझे ठीक ही लग रही है अब आते हैं इसके main point पे भही क्या audio की department है microphone का performance है overall जो performance है वो तो दो दिन की testing के बाद ही पता चलेगा तो detail review का इंचजार किजिएगा थोड़ा बहुत time लगेगा बट आपको इसी channel पे इसका detail review मिल जाएगा तब तक के लिए thank you take care and bye bye